लागी का मारगे और हे लग चोट काल जाकर के कि अर्म नियाही, मारी बेजती करें तना बोलन का भी ना भी ना भेरा मन शाइठ साल की औरतना तुँ छै मिन्यागी बतावे अर सुस्रा मार दिया तना खसम मार दिया उन्नने ते छै कोई ना अब वो होगी कला सुरू अब ऐसी होता है जगत और बगत का न्यूबैरों से उनके सारे नियम और उलट होते हैं अब बुड़ आया से आमने बुड़ यानतर होगी सुरू फिर सारे परवतन शुनाने वह लिए किसे गर की आगी या देख उनके गांम तायरा था एक बाब बाबा जी अरो रुचा था वकितने में थी सासू है कि वह अबंब बधर सभ्ली सासू है मुझे तो शासू पका प्रवार बड़ पार रिच मोईगे शोच पर या चायरा भी झालणो बॉचेजे ड़ भी dentro पुड़ा समझदार था इस बालक गेला के बालक होंगा और उखेर के गया है दो तिन आऊंगा फिर मैं उसी से बात करूँगा तो वर्ज ने उसके सुसर ने जब वो आया संत उससे पूछा महराज जी इस लड़की ने बहुत गल्द सब्द परियोग किया और हमने इस बात क गणा दुखो रहा है अग्या सब्द परियोग कि उसने आप की बात हो रही थी जब मेरी पतनी को अपनी सासू जो साइट वरस की है लगव उसको तो ने उब ली और कि अच्छा है मिन्या की है और मैं देखते रागे जीवत बेट है मेरे बारे में किया बताया था उसने ए लाएक लड़की है और अपने पती के बारे में बिन्यों कहे थी उससे ओ भी कोई ना कि वारांड होगी भाई तब उस मातमा ने कहा कि चौदरी साब बात सुनो मेरी ये मारे कोड़ वर्ड थे ये थारे समझ में बातान की कोई ना थे बाबुड याइब उड़े बैठी व उस मातमा जी ने कहा कि जिसने नाम नहीं ले रख्या बक्ती नहीं करता उसका ममन उस जिवन नहीं है वो तो पसू गेसा जिवन है और इस बुडिया ना छहे मिन्यों पहले नाम लिया हका। ठेम पहले नाम लेटा था मुनम authors जे आरे थे गाम में और जो अर इसे धरी बेट ने द्वाओ एकर मुझसे नाम दिला था मुझे नाम दिला था तो इसलिए तेरे नेो बता रही थी ही तू छेम इन्या की से बुलिया, इस ते पहले का माई तरह जनम पसू के साथ आ मानस का नहीं था, और जिस दें ते नाम इला उस दें ते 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 तिरा मनुस का जीवन पर हरब है, इसलिए तू छेम इन्या की बताई, तो आख अच्छा मारा जी मेर बत गलती होगी, और मन तो बहुत गलत सलत बोल जा है बेटी ताइम, और कोई बात ना, बिना ग्यान के ऐसी हो जाता है, और सुसर ने नाम नहीं ले रख्या, इसलिए इस ने नोका क्यों तो साय को नी, तो बुड़े के भी इस बात का असर हो गया, अक मारा जी बात तरी सोला ने, काफी साथ ग्यान को जाकर भी ऐसे सुधार देती है, तो जिस दिन से आप जी को उपदेश मिला है, वो आपका जनम है और बाकी का दो जीवन है आपका, वो विर्थ गया, फिर भी कहते हैं, जीना तो थोड़ाए बला, कई वजर्ग ऐसे होते हैं, जब तक हमें उपदेश प्राप्त नहीं ह हुआ तब तक हमारा जीवन विर्थ होता है, और मानुस जीवन पाक है प्रमात्मा की भक्ती नहीं करते हैं, तो अब ये पसू तोले जीवन बताया सत्वरू ने, तो गुरू जी भी पूरा हो, देखो प्रमेश्वर कबीर जी आते हैं, वो चारों युगों में अपना ग् होता है, बाकी ग्यानों में दम नहीं होता, तो उस परमेश्वर के ग्यान को आधार बनाकर ये नकली संत भी नाम देते फिरते हैं, उसी आधार से वो नाम ले लेते हैं, लेकिन उनको और लाब कुछ नहीं होता, नाम का जो कुछी अधिकारी नहीं है, लेकिन इतना अवस जाते हैं और ये समय आता है कोई बहुत लंबे समय के बाद जैसे परमातमाद 600 वर्स पहले आए थे उसमें आप जी को उपदेशी बना का है और आपकी बैटरी चार्ज कर गए आपको इतनी बगती करवाएगे के आप इस बिचली पेड़ी तक आप जी का मनुस जीवन चलता हुआ आ रहा है और केवल आप जी को पांच नाम दे कर गए थे वो इन पांच नामों से 600 वर्स पहले केवल पांच नाम दिये जाते थे परमातमान ये और नाम नहीं देते थे अकेवल कुछे पुन्यातमाओं को जो विशेस आतमाओं थी उनको ये सभी मंतर दिये गए थे लेकिन उनको आगे दान करने का आदेस परभूने नहीं दिया था वो कौन सी पुन्यातमाओं हैं जो 600 वर्स के दोरान आज से 600 वर्स के बीच में जिन से परमातमा मिले आदनिय दरमदास साहिब जी उनके समकालिन थे आदनिय नानक साहिब जी कभीर साहिब के समकालिन थे आदनिय मरुकदास साहिब जी आदनिय दादू साहिब जी आदनिय गरिबदास साहिब जी छुडानी वाले गाउं शुड़ाने वाले जिलाज़जर हरियाना वाले आदनी अगीसा दास साहिब जी ये बाद के हुए हैं उनके समकालिन दो मातमा पुरुष थे उन सब को परमातमा मिले और उनको नाम पूरे दिये लेकिन उनको आगे नाम देने का आदेस नहीं दिया किसलिए नहीं दिया क्योंकि ये नाम फिर सब जगे फैल जाएगा नकली संत नकाल के दूट इन्ही नामों को देते हुए फिरेंगे और हमारी जब बिचली पीठी का समय आएगा इनको पार करने का जो अब वरतमान में चल पड़ा तो उसमें हमने तो ग्यान की बिंता बता पाएंगे और नहीं नाम की कोई बिंता होगी वही नाम वो नकली दे रहे होंगे वही नाम हम देंगे तो नकलीओं को छोड़ कर वो पुन्यातमा हमें पैसान नहीं पावंगी यहां नहीं आएंगे जैसे आदनिय नानक साहिब जी को ये सत नाम दिया था दो अखर का इस दो अखर के नाम के जाब की विधी भी अलग है पांच नाम भी दिये थे पांचो नाम उन पांच नामों का भी गुरुगन साहिब में विवेचन है जिकर है और सत नाम का भी रह रहे कर जिकर है लेकिन सत नाम ये कोड वर्ड है सत नाम कारत है सच्चा नाम सच्चा साहिब सच्खंड सच्खंड कहो चे सच्खंड कहो चे सत लोक कहो वो तो है एक सथान का नाम और सत नाम कहो चे सच्चा नाम कहो रियल मंतर कहो ये है एक जाब करने का अक्षर मंतर तो ये मंतर नानक साहिब जी को परमात्मा ने दिये थे कबीर परमिश्वर रे लेकिन उन से परतिग्या करा ली थी कि अभी पुन्यात्मा ओ ये नाम किसी को नहीं बताना ये नाम दान नहीं करना नहीं तो बिचली पीठी में हमारे जीवों को ये काल के दूत अपने जाल में फसाई रखेंगे हम उन से वापिस नहीं ले सकेंगे जैसे दंदन सत्गुरू, रादा स्वामी, और ये अनसादेश आले, बालयोगी, श्वर सत्वालाले, नरंकारी, या सारामर के से ये सब मूरख बनारे बोली आत्माओं को, इनके पास खक नहीं गयान का कत्तिय द्यात्म गयान ये पैसे कहने महापुर्शों के पाद। ये पिछले जन्म की पुन्य आत्मा है, पुन्यों का नास कर रही है। और साथ मैं भोडी आत्माओं को मिस गाइड करके बगवान से दूर करके ये महाद पाप के भागी हो रहे हैं इस से बड़ा अपराद परच्वी पर नहीं है और इस से बड़ा पुन नहीं जो आतम पराण उधार ही ऐसा धरम नहीं और इन पुन्य आत्माओं को सही मार्ग दे दिया जाए इससे बड़ा कोई पुन्य नहीं है और इससे बड़ा पाप नहीं आपके अनमोल जीवन को बरबाद किया जा रहा है नकली संतों और गुरूओं के मादम से ये काल अपना दाव लगा रहा है तो ये जो दास से आपको बताना चाहता है कि प्रमातमा ने ये मार्ग छुपा रहा था इस ग्यान को भी छुपा कर रखने की परतिग्या करा रहा रही थी दरम दास तो ये लाख दोही ये मूल ग्यान कहीं बार ना जाई मूल ग्यान जो दास आपको अब परकास में ला रहा है जिस ग्यान को इसको छुपा कर रखने के परतिग्या करा रहा रही थी और ये मूल ग्यान तब तक छुपाई जब तक 12 पंथ ना मिट जाए अब तेर माँ पंथ यो शुरू हो गया परमातमा का ओरिजिनल तो बारत आपको खतम होगे क्योंकि उनका अस्तितों समाब तो जाएगा उनके पास वो मंतर नहीं वो ग्यान नहीं वो नाम नहीं और आज बुद्धिमान समाज जाए जो के टिड़ है बहुत सी गरिस मारकोस विकार करेगा तो नानक साहिब जी को परमातमा ने नाम दे जिया था सत नाम और फिर गुरू नानक जी को उसको सीधा नहीं बोलते थे सत नाम स्री वाहिगरू सत नाम स्री वाहिगरू वाहिगरू सत नाम वाहिगरू वाहिगरू का रत था कबीर परमातमा सच्खंड में नानक जी को लेकर गए थी वहाँ देखा था उनके नजारे को जाकी को कि सच्मुच ये तो प्रमात्मा है सच्खंड में रहते हैं फिर प्रमेश्वर ने कहा था कि आप ये वापिस जाओ इस ग्यान का परचार करो जो आपने आखों देखा है वो जनता को बताओ वगतों को ये काल का जाल समझाओ और मैं कासी में रहता हूँ रामानन जी मेरे गुरुदेव है और मैं वहाँ जुलाहे का काम करता हूँ मैं पर्थ्वी पर भी रहता हूँ अब नानक जी वापिस आये तीन दिन तक वो अधरिश होगे थे बेई नदी में डूपकी लगाई थी नाने के लिए वहाँ से वापिस नहीं आये थे तीसरे दिन उसी दरिया के किनारे खड़े दिखाई दिये उसके बाद जो नोकरी करते थे नानक जी नोकरी को चाग कर पर्थम उदासी बनारस की है वहाँ पहुंचे वहाँ देखा जो परमात्मा को हाई सूरत मलक की वेस ए ठगवाडा ठकी देश खरा सियाना वहतावार ये धानक रूप रहा करतार आखों मासू बर्याई और वहाँ के जुलाओं को कुस कलोनी में खड़े हो कर आवाद लगा रहे हैं के ये रहा ये धानक रूप रहा करतार ये परमात्मा रहा लोगों आजाओ देख लो बाईो बगतों ये भगवान है ये परमात्मा है अर नोका आगरेंगर का जोगी जोगड़ाबार का जोगी सिद अब जो लाहों ने कासी वालों ने तो वो एक मूरक साल आगए था एक गरीब बड़ास आदमी दानक जो लाहा कपड़े बन कर रोटी खा अपना गुजारा कर रहे भगवान पतावा है कोई साथ जनम भी नाजचा है लेकिन नानक साहिब जी कैसे भूल सकते है फिर नानक साहिब जी को अपडेश दिया कि वहाना सतनाम दूँगा तो उससे पहले वाहे गुरू सतनाम वाहे गुरू सतनाम सतनाम मिले वाहे गुरू जब परमातमा मिले देखा तो ये तो वाहे गुरू यानि वो परमात्मा ही ये गुरू रूप में परत्वी पर विराजमान है आदनिय ग्रीबदास साहिव जी को भी परमात्मा ऐसे ही सच्खंड लेकर गए थे और फिर वापस थोड़ा था उनके अंतकरन में ये तत्व ग्यान भर दिया था उनका ग्यान योग और दीव दिरिश्टी खोल दिया था तब आदनिय ग्रीबदास साहिव जी न कहा था हम सुल्तानी नानकतारे दादू को उपदेस दिया जात जुलाहा बेद न पाया ये कासी मह कभीर हुआ हम यानि मुझे पार किया अबराहिम सुल्तानी अधम को पार किया दादू जी को पार किया नानक जी को पार किया हम सुल्तानी नानकतारे और दादू को उपदेस दिया वो जाती जुलाहा वो दानक जातमे उत परगट परमातमा और भेद नी पाया वो कासी मह कभीर हुआ कहते हैं जाकी वे कबीर की नानक की तीवा और वह सिखा के गलपडीब कुन छुटा वेता अब नानक जी ने प्रमात्मा को देखा था सत लोक में जाकी एक जलक है जैसे आप 26 जनुरी पर देखते हो न वही अब जाकी आ रही है हरियाना की उसमें अरियाना के अंदर जो भी उनका प्रोग्रेसिव वरक होते हैं कोई अच्छी स्थल होते हैं उनकी एक जाकी बनाते हैं तस्वीर बनाते हैं उसको सजा दजा का एक ट्रेक्टर से पहले लेकर चलते हैं तो उस जाखी में वहां के अर्याना मगए में जो भी प्रोग्रस हो रही है या को हुए अच्छा स्थल है। प्लान्ट लगे हैं। उस के अंदर एक मॉडल बडाय होते हैं। उसको जाखी बोले है नजारा। तो ऐसे कहते हैं सत लोग में परमातमा को देख कर जांखी वेख कबीर की नाना किती वह वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू ओई होई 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 उन्हें तो हर्दे से कहा था वह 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 ओई होई ये है वगवान और फिर कभी गुरू रूप में बनारस में लाजब नहीं कहा था वाहे गुरू सत नाम वाहे गुरू